हे गाइज कैसे हैं आप लोग आई होप अच्छे होंगे गाइज इस वीडियो में बात करेंगे आरवीपी डेडी फॉर्म में गाय की बच्छियों को कम समय में कैसे त्यार किया जाता है क्या क्या खिलाया जाता है तो यह आपको डिस्क्रिप्शन में वीडियो मिल जाएगा लिंक मिल जाएगा क्या-क्या खिलाया जाता है डिस्क्रिप्शन में दिया गया आप डिस्क्रिप्शन से भी देख सकते हैं या आप एंड स्क्रीन तक बने रहें एंड स्क्रीन में आपको दिख जाएगा कि क्या-क्या खिलाया जाता है इन बच्चियों को ताकि कम समय में त आर बीपी डेडी फोर में इतना जल्दी बच्चिया कैसे तयार हो जाती है यह देख सकते हैं आप और पुलिए बच्चियों को उनकी माझे साथ ही बांधा जाता है जितना भी मैिट्रियाल उनकी माझा मिलता उतना उन बच्चियों को भी मिलता है इसी वज़ा से ये लोग ज़्यादा डेवलप कर जाते हैं, कम समय में ज़्यादा डेवलप कर जाते हैं, ये देख सकते हैं, ये बच्चिया की माँ है, जो कि अभी खाड़ी है, सभी का ऐसे अभी खाड़ी है, लेकिन ये बच्चिया अपने माँ के साथ खाती है, जितना मे बच्चियों को देख सकते हैं पुड़ा अपने नाग को अंदर डाल करके इसी वज़ा से बच्चिया बहुत जल्दी त्यार हो जाते हैं इनको त्यार होने में मात्र एक और बच्चिया जो कि अभी दो साल के प्रॉक्स हुए लेकिन अभी प्रेगनेंट है वह दिखाते दे यह जो है यह तो अब कुछ दिनों में नेक्स्ट मंत में यह अपना बच्चे को भी जन्म देगी यह अपना थान वेगरा छोड़ रही है यह तो यह सब काफी कम दिनों का बच्चिया यह एक प्रॉक्स डेर साल 17-18 मैना हो रहा होगा इन बच्चिया का तो इनका दो साल के प्रॉक्स हो रहा होगा तो देख सकते हैं यह बच्चिया को कितना जल्दी आपे ग्रोग कर जाते हैं क्योंकि इन बच्चिया लोग अपने मां के साथ खाती है जो भी इनकी मां को खाना मिलती है सारा का सारा बच्चिया भी खाती है इसी वज़ा से यह लोग बहुत तेरा चौदा मन्त का हो गाए जो कि इतना डेवलप्ट है अभी